ब्लॉग में यार मैं बात करने वाला हूँ SSC junior engineer cut off को लेकर, पूरा एनालिसिस करूँगा, तब आपको बताऊँगा कि एक लगभग कट ऑफ वही रहेगी जो मैं बताऊँगा। आप देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा, ये वीडियो भी पड़ा रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं, वीडियो को पूरा देखना और हाँ, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ है, वहाँ से ज्वाइन कर लेना। मैं टाइम टाइम पर अपडेट करता रहता हूँ, जो भी चीज़ें आती हैं सब कुछ अपडेट करता रहता हूँ। तो चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं वीडियो को। अब की बार जो है वैकेंसी 2021 में कोई नहीं आई थी, यानी जो वैकेंसी आई थी 2020 की थी वो 2021 में हो गई थी। उसके बाद से अभी तक कोई एग्जाम नहीं हुआ एसएससी जूनियर इंजीनियर का। अब इसका एग्जाम हुआ है। आज मैं बात करूंगा सिविल इंजीनियरिंग, क्योंकि सिविल इंजीनियरिंग का एग्जाम खत्म हो चुका है। उसके बाद इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का अगर आप कहेंगे तो उसके बारे में भी comment करेंगे तो उसके बारे में भी कटऑफ में मैं चर्चा करूँगा। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि पिछली बार क्या हुआ था। तो पिछली बार आप देखेंगे सिविल इंजीनियरिंग में टोटल जो कैंडिडेट थे, यहाँ पर आप देखेंगे टोटल यहाँ पर जो वैकेंसी थी, सॉरी यहाँ पर आप देखेंगे तो 541 वैकेंसी निकाली गई थी। यानी पिछली बार जो वैकेंसी निकाली गई थी वो 541 सिविल इंजीनियरिंग की थी। टोटल पोस्टें तो 800 थी, लेकिन वैकेंसी जो सिविल इंजीनियरिंग की स्पेशली थी वो वो 541 थी। दो सौ उनसठ इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग की मिलाकर थी। तो इस बार वैकेंसी काफ़ी अच्छी मात्रा में है, तो उसके बारे में भी बात करूंगा, उसी हिसाब से कटऑफ वगैरह के बारे में चर्चा करने वाला हूं। पेपर का लेवल तो आप देखेंगे तो ठीक ठाक आया था, यानी बहुत ज़्यादा हाई लेवल का पेपर नहीं था, बेसिक लेवल का पेपर जैसे पूछा जाता था पिछली बार जैसे आया था, पिछली पेपर आपने दिया होगा तो सेम उसी टाइप का पेपर पूछा गया था। तो चलिए यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ कि पिछली बार जो कट ऑफ कितनी थी। तो देखेंगे यहाँ पर दोस्तों सिविल इंजीनियरिंग की जो कट ऑफ थी 2021 की, 2021 ही बोलेंगे, वैकेंसी 2020 की थी, लेकिन एग्जाम जो वगैरह जो सारा प्रोसेस हुआ था 2022 में कंप्लीट हुआ था, 2021 में रिजल्ट वगैरह इसका प्री का आया था। तो एससी की कट ऑफ निन्यानवे गई थी। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे छः सौ चौंसठ कैंडिडेट्स बुलाए गए थे। एसटी की कट ऑफ भी लगभग सेम गई थी, एससी एसटी की कट ऑफ सेम गई थी, तीन सौ अड़सठ कैंडिडेट बुलाए गए थे। ओबीसी की एक सौ चौदह दशमलव दो एक गई थी, तेरह सौ साठ कैंडिडेट बुलाए गए थे। ईडब्ल्यूएस की एक सौ आठ दशमलव एक चार गई थी, छः सौ इक्कीस कैंडिडेट बुलाए गए थे। उसके बाद यूआर की एक सौ बीस दशमलव जीरो दो गई थी, तो यहाँ पर सात सौ एक कैंडिडेट्स बुलाए गए थे। वहीं ओएच की बात करूँ तो यहाँ पर देखेंगे 79 गई थी। एचएस की बात करूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे तो 48 गई थी। तो यहाँ पर लोग लगभग आप देखेंगे तो 3826 कैंडिडेट्स बुलाए गए थे। तो यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली आप देखेंगे तो लगभग 3826 कैंडिडेट्स बुलाए गए थे और लगभग 800 सीटें थी। तो इससे डिवाइड करेंगे तो ये दोनों का मिक्स जो है डेटा था, लेकिन सिविल इंजीनियरिंग को अलग से लगभग यहाँ पर कैंडिडेट्स को बुलाया गया था। तो यहाँ पर आप देखेंगे 541 के आसपास यहाँ पर 3826 कैंडिडेट हैं, 541 के सीट के आसपास है, लगभग साढ़े पाँच सौ के आसपास। तो ये निकालेंगे तो पाँच अड़तालीस लगभग आठ गुने के आसपास कैंडिडेट्स बुलाए गए थे, सात से आठ गुने के आसपास कैंडिडेट्स बुलाए गए थे। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं लगभग इतने कैंडिडेट बुलाए गए थे, आठ गुना आप मान सकते हैं अप्रॉक्स में। तो आठ गुना कैंडिडेट्स को यहाँ पर इन्होंने बुलाया था मेंस एग्जामिनेशन के लिए। चलिए यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि SSC JE 2020 के लिए यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग की कट ऑफ के बारे में चर्चा करूंगा। वैकेंसी इस बार लगभग रिपोर्ट अब तक जो की गई है 1100 तो था, लेकिन वैकेंसी कुछ बढ़ गई थी, तो यहाँ पर लगभग 1800 के अप्रॉक्स में मैं कह रहा हूँ लगभग 1700 कुछ वैकेंसी सुनने में आ रही है, लेकिन 1800 आप लगभग मान लीजिए कि लगभग 1800 वैकेंसी रहने वाली है। कारण क्या है कि पिछली बार जो था कम वैकेंसी आई थी, तो उसी हिसाब से जो है कट ऑफ पर भी प्रभाव पड़ा था। इस बार क्या है, इस बार वैकेंसी थोड़ी सी ज़्यादा है, 1800, ये वैकेंसी अभी बढ़ सकती है, क्योंकि कारण क्या था, एक लगभग दो साल का गैप हो गया, 2020 में वैकेंसी आई थी, अब 2022 का नोटिफिकेशन है, तो लगभग दो साल का गैप आ गया है। तो यहाँ पर इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे 1800 वैकेंसी है, तो ये लगभग आठ गुने के आसपास कैंडिडेट बुलाए गए थे, पाँच गुने नहीं। तो अब 1800 का आप क्या करेंगे, 1800 का आठ गुना निकाल लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि लगभग यहाँ पर कितने कैंडिडेट्स को बुलाया गया। तो दोस्त यहाँ पर आप देखेंगे तो लगभग 1800 का अगर आप आठ गुना लेंगे तो अप्रॉक्सीमेट लगभग चौदह हज़ार पंद्रह हज़ार के आसपास कैंडिडेट्स यहाँ आ रहे हैं। यानी आप मान सकते हैं कि पिछली बार की अपेक्षा पिछली बार अड़तीस सौ कैंडिडेट्स मात्र बुलाए गए थे और इस बार लगभग चौदह हज़ार के आसपास कैंडिडेट्स बुलाए जाएंगे। यानी लगभग यहाँ से आप देखेंगे चार हज़ार का आप तीन गुना करेंगे तो लगभग साढ़े तीन गुना के आसपास, यानी जो इस बार कैंडिडेट्स मेंस के लिए बुलाए जाएंगे ये पाँच गुना नहीं होगा, यहाँ पर आठ गुना होना चाहिए। यहाँ पर आप देखेंगे तो चार हज़ार से आप देखेंगे तो चौदह हज़ार, तो ये लगभग चार गुना के आसपास कैंडिडेट्स बुलाए जा रहे हैं। अड़तीस सौ कुछ कैंडिडेट बुलाए गए थे तो उसका लगभग चार गुना के आसपास हम मान सकते हैं, चार गुना ज़्यादा कैंडिडेट इस बार बुलाए जाएंगे पिछली बार का अपेक्षा। तो कटा भी थोड़ी सी डिक्रीज होगी। और कारण क्या है, दो साल कोविड में चला गया तो इसमें वैकेंसी वगैरह भी नहीं आई, तो कारण ये भी है कि बच्चे उतने अच्छे से तैयारी नहीं कर पाए, जिनकी तैयारी पहले से थी वही मतलब अच्छा परफॉर्म किए होंगे। और हाँ, आप कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं ये आप comment करके हमें ज़रूर बताइएगा वीडियो के नीचे। तो चलिए शुरू करते हैं मेन चीज़ जिसके लिए आप वीडियो में आए हैं, तो कट ऑफ के बारे में। तो अगर इस बार अगर you are category से आप बिलोंग करते हैं, अगर आप 110 से 115 के बीच में अगर आपको लगता है कि कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं, अभी तो नॉर्मलाइजेशन होगा लेकिन ज़्यादा अंतर नहीं होता नॉर्मलाइजेशन का, तो 110 से 115 के बीच में अगर आपके स्कोर आ रहे हैं, चाहे ये आंसर के बाद आप कहें या पहले, मैं बता रहा हूँ 110 से 15 के बीच में आंसर की के बाद भी ये वीडियो देखेंगे तो यही कट ऑफ मैं बताया हूँ जो वही रहने वाली है। 110 से 15 के बीच में अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो श्योर आप मेंस के लिए बैठने वाले हैं। अगर 110 भी हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप तैयारी मेंस की करते रहिए, आपके पूरे पूरे चांसेस हैं आपको मेंस के एग्जाम के लिए बुलाए जाएंगे। वहीं अगर ई डब्ल्यू एस की बात करूँ तो यहाँ पर 102 से 105 के बीच में कट ऑफ रहने वाली है ई डब्ल्यू एस की, यानी ई वी एस की कट ऑफ जो रहने वाली है देखेंगे तो 102 से 105 के बीच में रहने वाली है। 105 से ज़्यादा तो कभी नहीं जाएगी कट ऑफ, वैकेंसी के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। 1800 के आसपास वैकेंसी है, लगभग पिछली बार के अपेक्षा तीन गुना ज़्यादा कैंडिडेट बुलाए जा रहे हैं। तो 102 से 105 यानी 102, 102 3 भी अगर आपके हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इतना आप मान सकते हैं लगभग एक्सपेक्टेड कट ऑफ इतनी रहने वाली है। वहीं मैं बात करूँ तो ओबीसी की 105 से 108 के बीच में अगर आप हैं तो बिल्कुल सेफ जोन में है, कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है, आपको मेंस एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा। कारण क्या है, कि पिछली बार इस बार में काफ़ी डिफरेंस आ गया है और यहाँ पर 105 के अगर आसपास है, अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अगर आपका पेपर 105 के आपका अगर आपको लगता है कि 105 108 के आसपास अगर आपका स्कोर गया हुआ है, क्योंकि मल्टीपल शिफ्ट में एग्जाम हुए थे तो इसलिए मैंने इतना वेरिएशन लगभग रखा है, दो से तीन नंबर का रखा है। तो अभी नॉर्मलाइजेशन होगा तो थोड़े से मतलब थोड़े से अंतर देखने को आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप ओबीसी हैं तो 105 से 108 के बीच में अगर आप बिलोंग करते हैं तो बिल्कुल आपको मेंस एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा। वहीं अगर आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं 93 से 96 के बीच में अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं तो बिल्कुल आपको मेंस की तैयारी करनी चाहिए। आपको मेंस के एग्जामिनेशन के लिए यहाँ पर भी बुलाया जाने का है, क्योंकि कारण क्या है कि पिछली बार कट ऑफ 99 ही गई थी, आपने देखा था 99 कट ऑफ गई थी, वो भी कब, जब वैकेंसी, जब लगभग अड़तीस सौ कैंडिडेट्स को बुलाया गया था तब। ये सिविल इंजीनियरिंग की मैं बात कर रहा हूँ, बाकी इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के लिए मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अगर आप comment करेंगे, अगर आपको कट ऑफ वगैरह के बारे में जानकारी चाहिए तो बिल्कुल मैं इसमें बता दूंगा। वही मैं बात करूं दोस्तों एसटी कैंडिडेट्स की, तो अगर आप एसटी से बिलोंग करते हैं, अगर आपके 92 से 95 के बीच में अगर आपके स्कोर आ रहे हैं तो बिल्कुल सेफ जोन में है, कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। आपको जो है मेंस एग्जाम के एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा और यहाँ पर श्योर जो है आप मेंस का एग्जाम देने वाले हैं, क्योंकि लापरवाही बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि कारण क्या है आपको मेंस एग्जाम के लिए यहाँ पर टाइम बिल्कुल भी नहीं मिल पाता, क्योंकि वहाँ पर लगभग दो ढाई महीने के आसपास आंसर किए आने के बाद आपको टाइम मिलता है। तो अगर आपको लगता है आपने पेपर दिया होगा तो आपको पता होगा कि आपका पेपर कैसा आया है। उसके बाद यहाँ देखेंगे तो सेकंड पेपर के बाद यहाँ बारह सौ चौरानवे कैंडिडेट्स को इन्होंने बुलाया गया था, किसको, डीवी के लिए बुलाया गया था। उसके बाद यहाँ पर क्या किया गया था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और यहाँ पर इनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किए गए थे और बाकी फाइनल सिलेक्शन जो हुआ था वो 541 कैंडिडेट्स का ही हुआ था। तो ये पूरा का पूरा एक डेटा था जो मैंने आपके सामने एनालिसिस कर दिया है। बाकी आप अपनी राय comment में ज़रूर करिएगा। Okay, thank you.